दोस्तों, बहुत ही टेस्टी हो रहा है खाने में। स्वादिष्ट मटर पुलाव, ऊपर से धनिया गार्निश कर रखा है। आप भी अपने घर में बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा कैसे बनाया मैंने, क्या क्या सामग्री डाली, और फिर आप भी ट्राई कीजिएगा। ठीक है दोस्तों। हेलो दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको घर पर स्वादिष्ट वेजिटेबल पुलाव बनाने की विधि बनाऊँ बताऊंगा। और दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, देखिएगा क्या क्या सामग्री यूज करता हूँ मैं और कैसे बनाता हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं रसोई की तरफ। पहले
अरे पहले
दोस्तों एक कटोरी चावल ले लिए और चावल को एक डेग में निकाल लेंगे। चावल को एक डेग में निकाल लेंगे। अच्छी क्वालिटी के चावल लेने हैं, बासमती चावल। और चावल को दो से तीन बार धो लेना है अच्छी तरह से पानी में। दो से तीन बार अच्छी तरह धो देना है। अब दोस्तों चावलों को धोने के बाद पंद्रह से बीस मिनट के लिए साफ़ पानी में, थोड़े से साफ़ पानी में भिगो के रख देंगे। ठीक है दोस्तों, और चावल को भीगने का इंतज़ार करेंगे पंद्रह मिनट, पंद्रह बीस मिनट तक। अब दोस्तों कुकर चढ़ा लेंगे और गैस जला देंगे और, और कुकर को थोड़ा गर्म होने का इंतज़ार करेंगे। अब दोस्तों थोड़ा सरसों का तेल लेना है, एक चम्मच के करीब इसमें डालना है कुकर में। और दोस्तों एक चम्मच के करीब देसी घी डालना है, एक चम्मच या आधे चम्मच के करीब देसी घी डालना है स्वाद के लिए। अब थोड़ा गर्म होने देंगे ये तेल और घी को। अब दोस्तों मसालदानी निकाल लेंगे और थोड़ा तेज पत्ता, लौंग, जीरा ले लेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा जीरा डालेंगे।
और तेज़ पत्ता और लौंग डालेंगे। और लगभग आधे मिनट तक इसे भूनेंगे। और थोड़े से प्याज काट लेंगे एक कटोरी में बारीक और थोड़े से टमाटर। थोड़ा हिलाते रहेंगे इसे मसाले को और तेज़पत्ता और लौंग डाल रखी भूनने तक। अब दोस्तों बारीक कटे हुए जो प्याज हैं वो डालेंगे कुकर में। आँच थोड़ा धीमी कर देंगे गैस की। और प्याज को दो मिनट तक भूनना है। ऐसे सुनहरा होने तक, भूरा होने तक। लगभग दो मिनट तक भूनते रहना है प्याज को। दोस्तों प्याज हमारा भुन चुका है, दो से तीन मिनट इसे खोलने के बाद हल्का सुनहरा हो चुका है। लाइटें मारी है थोड़ा। अब दोस्तों इसमें टमाटर और मटर डाल देंगे। टमाटर और थोड़ा मटर के दाने छील रखे हैं मैंने, आधी कटोरी जितनी, वो डाल देंगे इसमें। अब दोस्तों दो से तीन मिनट तक इसे भुनेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे भूनना है। दोस्तों दो से तीन मिनट ये मटर और टमाटर को भूनने के बाद ये चावल जो भिगो रखे थे हमने, उसका पानी निकाल लेना है और चावल को इसमें डाल देना है। अच्छी तरह से पोंछ पाछ के डाल देंगे। दोस्तों चावल को इसमें डाल दिया और थोड़ा मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा इसमें मसाले डालेंगे, नमक मसाले, आधे चम्मच के करीब नमक, आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, और थोड़ा हल्दी और थोड़ा लाल मिर्च स्वाद अनुसार। और थोड़ा गरम मसाला। और थोड़ा धनिया पाउडर। सारे मसाले डाल दिए। मसाला नहीं बंद कर देंगे और एक इसे हिलाएँगे। दो से तीन मिनट तक इसे सारे मिश्रण को भूनेंगे। थोड़ा आँच तेज कर देंगे और सारे मिश्रण को भूनेंगे दो से तीन मिनट तक मसाले डालने के बाद। दोस्तों, दो से तीन मिनट भूनने के बाद हमने एक गिलास पानी लिया था, उसमें डाल देंगे। और मिला लेंगे इसे अच्छी तरह। गिलास के पानी के डाल दिया और मिला लेंगे इसे अच्छी तरह, मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों, कुकर का ढक्कन लगा देंगे। अब दोस्तों, गैस की आंच तेज़ कर देनी है और एक सीटी आने तक इंतज़ार करना है। एक सीटी तेज़ आंच में पकाना है इसे और दूसरी सीटी कम आंच में। अभी पहली सीटी का इंतज़ार करेंगे हम, गैस की आंच तेज़ करके। दोस्तों, एक सीटी आ चुकी है तेज़ आंच में। अब आंच कम कर दी मैंने गैस की और दूसरी सीटी धीमी आंच में पकाएंगे। धीमी आंच में पकने का इंतज़ार करेंगे इसका। ठीक है दोस्तों, दूसरी सीटी को धीमी आंच में पकाएंगे। और दोस्तों, धीमी आंच में सीटी भर चुकी है गैस के अंदर। हम गैस को तेज़ आंच में करके बंद कर देंगे और सीटी निकलने तक और कुकर ठंडा होने तक इंतज़ार करेंगे। जब तक कुकर की सीटी निकलती है बाहर अपने आप, तब तक हम इंतज़ार करेंगे। कुकर की सारी हवा जब तक बाहर निकलती है। ठीक है दोस्तों, और कुकर के ठंडा होने तक इंतज़ार करेंगे हम। दोस्तों, कुकर की सीटी निकल चुकी है, काफ़ी देर हो चुकी है निकले हुए। और हम थोड़ा एक कटोरी में हरा धनिया काट लेंगे, थोड़ा सा धो लेंगे उसे और धो के रख लेंगे और एक प्लेट निकाल लेंगे। इसमें हम अब कुकर से पुलाव निकालते हैं, कैसा बना है देखते हैं और प्लेट में निकालते हैं उसे। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों, देखने में मस्त लग रहा है, देखिए। अब प्लेट में निकाल के दिखाता हूँ आपको। थोड़ा इसमें मिक्स कर लेंगे कुकर में और फिर निकालेंगे। दोस्तों प्लेट में निकाल लिया हमने। अब थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे इसके ऊपर से, सर्व दिखने में अच्छा लगेगा ये। और दोस्तों मैं टेस्ट करके बताता हूँ इसे कि कैसा है। ठीक है दोस्तों, टेस्ट करके बताता हूँ आपको कैसा बना है, क्या नहीं बना है। एक, एक चम्मच ले लिया मैंने। दोस्तों काफ़ी अच्छी बनी है, चावल भी अच्छी तरह पके हैं, मटर भी पके हैं अच्छी तरह, मसालों का टेस्ट भी बढ़िया है और पानी, नमक, मिर्च सब सही मात्रा में डले हैं, बिल्कुल लाजवाब हो रहा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको घर पे स्वादिष्ट मटर पुलाव बनाने की विधि बताई, क्या-क्या सामग्री डालते हैं इसमें और कैसा टेस्टी वेजिटेबल पुलाव आप घर में ही बना सकते हैं, उसकी जानकारी दी आपको, विधि बताई और टेस्ट करके दिखाया आपको कितना स्वादिष्ट हो रहा है। ठीक है दोस्तों, आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा कभी। और दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल भी तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को आगे भी अपने यार दोस्तों में शेयर करा दीजिए। ठीक है दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले, अगले वीडियो में। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. अपना ख्याल रखिएगा। बाय।